आज का हमारा विश्य है वो बॉसेज जिनों ने आपको परिशान किया उनका क्या होगा शुरूव करेंगे हम मेश राशी वालो से जहां पर ये परिशान लिखा है इसके नीचे क्रेंगो है जहाँ पर आपको ये आपकी राशी दिखाई पड़ेगी मेश राशी हैं पर की अगर है आपको sales के background का boss मिला तीक है तो बड़ी दिक्कत है भाई आपको और शेल्स का background का je boss करका मिल गया और या यह तीला राशी का मिल गया तो समझे लो कि पसकी हिपल्ट बना देगा और जो है यह मीज राशी का जो बॉस है ये भी जो आप बहुत ज़्यादा highly demanded होगा लेकिन अगर इन्होंने किसी ने भी अगर आपको परेशान किया तो यह है कि आप देखिए यह जो बॉसे होते हैं वो basically बहुत ज़्यादा गैंग लॉड की तरह से काम करते हैं मतलब जैसे कोई मतलब गली महले के व इसे काम करते हों और वो अपने अपने जो है छेतर के दिगज होते हैं लेकिन आपको परेशान करने पर आते हैं तो बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं और इन्होंने अगर आपको परेशान किया तो आप इनसे बचके निकल जाओगे बहुत दिन तक आप यह परेशानी वाले प्रिशव राशी वाले भाई पहले तो इनको कोई परिशान करने के बारे में सोचता नहीं है लेकिन अगर आपकी जिंदिए में अगर कोई ऐसे बॉस आगए ये मिथन राशी के या करकर राशी के ये मिथन राशी के या धनू राशी के जो बहुत ज़्यादा हाइली डिमांडिंग होंगे कुछ बॉस ऐसे भी मिलेंगे आपको जो अब्यूसिव होंगे ठीक है लेकिन जो है आप इन से निकलने का आप कोई भी कोई भी चीज होल्ड बेक नहीं करते अप पहले निगा नीची करके आप सुनते रहते हैं सुनते रहते हैं सुनते रहते हैं लेगिन एक टाइम ऐसा आएगा कि जब आप बना वह जाते हैं एकदम से विल्कुल गुस्टा जो हो बाहर निकलता है फिर फिर आप यह नहीं देखते सामने कौन खड़ाई चाए वह बॉस हो चाहिए वो कुछ हो जहां तक आत्म सम्मान का बात है आत्म सम्मान पर आप अपना सम्झाता नहीं करेंगे रही बात इस बॉस की यह जो आपको फरेशान कर रहा है यह जो है इसको आप इसको आप इसके हाल पर छोड़ोगे अपनी नौकरी चेंज करोगे और आप व राशी वाले मिधन राशी वाले रिसोर्स कंट्रोल करते हैं और अगर मिधन राशी वालों की लाइफ में क्योंकि खराब बॉसेज अगर आपको मिले तो यह आपको मिलेंगे स्कॉर्पियो व्रस्चिक राशी के मिलेंगे मकर राशी के मिल सकते हैं और ये मीन राशी के मिल सकते हैं अगर इनसे अगर आपको फरेशानी हुई तो आप जो है बेसिकली आप अगर आप किसी HR फंक्शन में है या किसी उसमें है तो आप इनको अवइड करने ही कोशिश करेंगे के वही इनको avoid किया जाए इन से बात करके कोई फायदा नहीं है लेकिन भॉस तो खराब भॉस वो होता है जो basically आपको आप उससे बले ही पंगे ना ले रहे हो वो आप से पंगे लेना शुरू कर देता है कोई दिन तक तो आप tolerate करते हैं उसके बाद आप वहाँ से आप निकल लेते हैं रही बात इसकी कि कि इसका क्या होगा वो जो है पीछे आप देखोगे कि उसने आपने क्योंकि वेवार तो है नहीं और लोहोंसे उल्टा बूलता है तो जो है वहाँ पर कोई उसके साथ में काम करने को बहुत ज़यादा थैयार नहीं है हम भी ऐसी बहुत सारी कं यह हम बात करते हैं आगे करक राशी वालों के करक राशी वाले भाईया कोई भी खराब बहुत है ना उसको टॉलरेट नहीं करते हैं बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करेगा किसी से भी जो है किसी भी तरह का खराब बिल्कुल टॉलरेट नहीं करते हैं चाहे वो धनू राशी के हूँ चाहे वो मितन राशी के हूँ चाहे वो मेश राशी के हूँ अगर करकराशी वालों से अगर जो है उन्होंने गलत भाशा का कश्तिमेrie दो गलत भाषा का इस्तेमाल करकराशी वाले भी उसके साथ में कर देए ये बात बिल्कुल पकी है और और करकराशी वाले जो है इनको इनके हाल पिछोड़ देते हैं लेकिन अगर इनकी अगर सेलरी घी लास्ट salary अगर मारी इस boss ने तो ये legal तो ये कानूनी तोर पे सायता लेने से भी पिछे नहीं अड़ते है ऐसे bosses को सबक सिखा कर कि ही जाते हैं ये ठीक है next है हमारे पास में लियो सिंग राशी वाले सिंग राशी वाले वई सिंग राशी वालों की life में क्या होगा सिंग राशी वाले देखो वई पहली बात तो आप खुर लीड है ठीक है पूरे के पूरे business आप चलाते हैं single hundredly मैंने चलाते हैं देखा है सिंग राशी वालों को जिन्होंने पूरा business अपने धंपे खीच रखा है ठीक है लेकिन अगर आपको अगर परेशान करेगा तो थोड़े टाइम परेशान करेगा क्योंकि यहाँ पर स्कॉर्फ यवर राश्चिक राशी वाला परेशान कर सकता है अगर आप से जलने लग जाए अगर आप बास से करते हो वो नौकर लगता है यह वाली काहनी आपके सामने बनेगी ठीक है अब हम बात करते हैं कन्या राशी वालों के बारे में कन्या राशी वालों की जिन्दगी में बॉसस खराब बॉसस का ताता लगा हुआ है एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक अच्छे बॉसेज जिन्दिगी में आने ही नहीं आपकी लेकिन कन्याराशी वालों की एक खासियत है वो जितने भी खराब बॉसेज होते हैं उनको वो सीधा जरूर करते हैं अगर कंपनी का मालिक हुआ तब तो बात एक अलग है तब तो उसको छोड़के निकल जाएंगे उसके चंग बनाते हैं वो यह है कि यह अपने मैनेजर के साथ में रैपो ना बनाके उसके बॉस के साथ रैपो बनाते हैं एक लेवल छोड़कर के उसके अगले वाले के साथ में रैपो बना लिया अब यह चाहे कितना भी खराब घटिया मैनेजर हो इसको जो है इसको जो है यह काबू में कर लेते हैं उसकी तरफ से तो खराब बॉस इनको थोड़ा बहुत परेशान कर सकता है पर ज्यादा परेशान नहीं कर सकता और यह जो है उसको छोड़ करके अपने केरियर की जड़नी पर आगे निकल जाते हैं और उस खराब बॉस को पीछे देखते हैं कि वो और धक्के खा रहा है उसी कमपनी में कियर आगे हम चलते हैं तला राशी वालो की तरफ तला राशी वालो को खराब बॉस मिलने का चांस तो है नहीं कि आपको कोई खराब बास मिलेगा बट मिल भी सकता है लेकिने मकर राशी वाले मिल गए दूसरा ही आपको तुला राशी का व्यक्ति मिल गया जो कि बहुत जादा खराब बास है यह आपको मिल सकते हैं आपको फरेशान कर सकता है लेकिन तुला राशी वाले अपने ल बारों कुछ दिन के बाद में बास आके खुद इनको मना लेता है यह वाली कहानी है अब हम बात करते हैं स्कॉर्पियो व्रष्चिक राशी वालों को ना ही छेड़ो तो बहुत अच्छा है और अगर खराब बास ने घटिया बास ने इनको छेड़ा तो बिलकुल यह जो है मान लीजे कि जो है उस बास की बेंट बजा देंगे यह एक बार अपनी पर आ जाएं तो यह सोचते नहीं है कि वही चार लोग सुन रहे हैं पांच लोग सुन रहे हैं यह पचास लोग सुन रहे हैं अगर इनको लगेगा कि अब इस नौकरी से जा नहीं है तो जो है इस ब पर पिटाई तो खैट नहीं करेंगे लेकिन जो है मुझा उसको बातों में जरूर जिसको उसको कुछ ना कुछ बोलेंगे यह वाली कानी यहां पर बनती है नेस्ट है हमारे पाश धनुराशी वाले धनुराशी वाले चामकतवे सितारे उनके भी उनके भी सामने परिशानी कि जो है उनका बहुत से वह उनके सामने इसा लगता है 선 Waterloo है जैसे कि एक क्लर को अफिस में और ऐसके सामने लगए औरiesta प्रेने में पक्लर के इसमाने तो वहाँ पर जो है जो है वहाँ पर दो लोग खड़े थे उच्था इसको देखा जिसको ज़्यादा भाव नहीं दिया मालिक था कंपनी का और जिसको भाव दे दिया वो उसका ड्रैवर था ऐसे लग रहा था अब ये तो उसके साथ में उद्धा तो चुरे सा गया था थोड़ा था ये वाली कानी है तो ये वाली कानी भी धनुराशी वालियों के साथ ही बनेगी आपका बॉस आपको परेशान करेगा आपसे जलन की वज़े से सिर्फ और सिर्फ कि आप अच्छे दिखते हो या आप स्मार्ट हो या आप में ज़्यादा बुद्धी है और वो अपनी अपनी हांकने की मकर राशी वाले विचारे पिछते रहते हैं कुछ ताइम तक टॉलरेट करते रहते हैं कलते करते हैं कई कई बार तो यह सालों साल निकाल देते हैं अगर बहुत से बन गई अगर बहुत से नहीं बनी तो इसके तथा आर्गिमेंट करh mitt और बिल्कुल जो है बिटर नोट पर निकल लेते हैं अब इस बॉस का क्या होगा जिसको पीछे छोड़ के जा रहे हो वो याद करेगा आपको कि वह आप एक अच्छे होते लेकिन जो है फिर भी किसी भी तरीके से आप उसके चक्र से कुछ अकर से निकल पाने में सफल होंगे नेक्स टै है हमारे पास में कुंपराशी वाले कुंपराशी वाले खराब बॉसें तंक करने से पहले कई बार सोचता है لیکن अगर खराब बॉस है तो ये उस खरब boss के लिए उसके आसपास ऐसी परिस्तिती बना देगी कि उसको खुद मौकरी छोड़ कर के जाना पड़ेगा ये कुमबराशी के लोग हैं ये किंग मेकर हैं ये किंग मेकर हैं, किंग लूजर भी हैं, किंग डिस्ट्रॉयर भी हैं तो इन से जो है यह जो है अगर इनको परेशान किया किसी भी बॉस ने तो उसने जो है इनको हमेशा याद रखा है कि किसी ने उनका ब्रेंट बजाया था और किसी इसकी वेज़े से उनको दिक्कत हुई थी यह किसी प्रकार के लीगल लीगल एक्षन लेने से हैचार एक्षन लेंगे ठीक है पहले उसको समझाने की कोशिश करेंगे समझ गया तो ठीक है नहीं तो जो यह एक्शन ले लेंगे नेक्स्त है हमारे पास है मीन राशी वाले मीन राशी वालों को भी जो परेशान करने वाले जो बॉस्स हैं वो मिलेंगे लेकिन एक खास्यत है मीन राशी वालों की कि वो escape कर जाते हैं बाहर निकल जाते हैं बड़ी जल्दी उनको लगेगा कि यहाँ पर अगर कोई pressure आ रहा है तो एकदम से बाहर निकलने की सोचेंगा और बड़ी जल्दी उनको job मिल भी आता है रही बात है इस खराब बाश की पीछे आप इसको अपने हाल पर सड़ने के लिए छोड़ दोगे इसको के भी तू यहीं पर पढ़ा हुआ यहीं पर तू पढ़ा रहे तेरे लिए यही जो कुर्सी जो है यही बनी है ठीक है और आप अपनी जिन्दीगी में खुशियां और केरियर आप तलास करने के लिए निकल जाओगे अपना ख्याल रखे हैं और हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लें थैंक यू थैंक यू वरी मच इंदीद God bless you